हेलो जी, नमस्कार, प्रणाम। कैसे हैं भी आप लोग और कैसी चल रही है तैयारियां? तो उम्मीद है कि तैयारी बढ़िया चल रही होगी। टाइम बहुत कम बचा है तो रिवीजन करना है जितना ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो 10 मिनट का समय आप लोगों के पास और टॉप इक्यावन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। टारगेट थोड़ा सा बढ़ाते हैं। आज का टारगेट है कि कम से कम आपके 40 क्वेश्चंस हैं वो सही होने चाहिए। ठीक है, लाइक शेयर कर दो और पीडीएफ लेना चाहो तो ये टेलीग्राम है, ये नाम सर्च कर लेना Prahlad Saran सर, सारी पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। और रात को डेली एक आठ बजे लाइव टेस्ट करते हैं, तो आजकल हमारी मैराथन चलती है अलग अलग सब्जेक्ट की डेली, तो वो ज्वाइन कर लिया करें आठ बजे। ओके, तो चलिए करते हैं शुरुआत क्वेश्चन नंबर एक से, और स्कोर बताना भी कमेंट करके लास्ट में कि कितने सही किए हैं। पहला है कि उप सरपंच का निर्वाचन कैसे होता है अभी? तो उप सरपंच का चुनाव जो होता है अप्रत्यक्ष रूप से होता है। जो निर्वाचित सरपंच होता है और पंच जो होते हैं उनके द्वारा चयन किया जाता है, अप्रत्यक्ष रूप से होता है, तो बी आपका सही। और लगे सहरिया जनजाति के लोग सबसे ज़्यादा कहाँ पर रहते हैं? तो सहरिया जनजाति ज़्यादा रहती है बारह जिले में, तो राइट आंसर आपका बी है। नीरस में कौन सा समास है अभी? नीरस अव्ययभाव समास है, यानी तीन नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा। और एक शब्द है उन्नति में, इनमें उस पर उपसर्ग बताना है कि कौन सा उपसर्ग है उप, प्रयुक्त हुआ है, तो उत उपयुक्त उपसर्ग है इसमें, तो राइट आंसर आपका एक नंबर ठीक है। चलिए, रणकपुर के प्रसिद्ध जैन मंदिर है वो किस जिले में है? रणकपुर के जैन मंदिर ऋषभदेव जी के मंदिर है और ये पाली जिले में है, मथाई नदी के किनारे पर है। ये चौमुखा जैन मंदिर जिन्हें हम कह देते हैं। देवा देवाक जो है इनके शिल्पी रहे थे। धरणक शाह ने कुंभा के शासनकाल में निर्माण करवाया था। कुंभलगढ़ का किला है वो कौन सी जिले में है? तो ये राजसमंद जिले में बना हुआ है। महाराणा प्रताप का जन्म यहीं पर हुआ था। कुंभा जी ने इसका निर्माण करवाया था। कुंभा जी की हत्या भी यहीं पर हुई थी। और यही वो दुर्ग है जिसकी प्राचीर सबसे लंबी है, भारत की महान दीवार कहते हैं, छत्तीस किलोमीटर लंबी है और इतनी चौड़ी है जिस पर एक साथ चार घोड़े दौड़ाए जा सकते हैं। ठीक है, और अबुल फजल ने इसी दुर्ग के बारे में कहा था कि इतनी बुलंदी पे बना हुआ है कि नीचे से ऊपर की ओर देखने पर सर की पगड़ी गिर जाती है। राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान केंद्र है, ये कहाँ पे बना हुआ है? तबीजी अजमेर में बना हुआ है, दो आपका सही। और शुष्क वन अनुसंधान संस्था कहाँ पर है अभी? ये है सूर्यनगरी में, यानी जोधपुर में, बी सही है। चलिए, इनमें से कौन सा आभूषण है जो नाक में नहीं पहना जाता? तो लौंग तो पहनते हैं, नथ भी पहनते हैं, चौंप भी पहना जाता है, मादलिया नहीं पहनते, मादलिया गले का है, तो डी आपका सही। और राजस्थान प्रशासनिक सुधार समिति उन्नीस सौ तिरसठ की है, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? ये हरीश चंद्र माथुर जी के द्वारा, तो एक आपका सही। चलिए, किस क्रम में मंदिर और मदिरा शब्दयुग्म का सही अर्थ है? तो मंदिर और मदिरा, तो बता देंगे क्या हो जाएगा। मदिरा आपको पता है शराब, और मंदिर यानी देवी का मंदिर या अश्वशाला, मदिर है ये, ठीक है। तो अश्वशाला और शराब एक आपका सही है। अगला है कि राष्ट्रीय उद्यान है और जिला दे रखा है, तो राष्ट्रीय उद्यान और जिला क्या हो जाएगा सही भी गलत बताना है ना, बेमेल बताना है तो बताओ। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर ठीक है, सरिस्का अभ्यारण्य अलवर में ठीक है, केवलादेव अभ्यारण्य भरतपुर में, करौली नहीं है बीट, तो सी जो है वो गलत है, बाकी तो सारे के सारे जो है वो आपके सही हैं। अगला है कि मेहरानगढ़ का किला कहाँ पर है? मेहरानगढ़ मेहरानगढ़ का किला चिड़ियाटूक पहाड़ी पर जोधपुर में है, राव जोधा ने इसका निर्माण करवाया था। इनमें से कौन सी रबी की फसल नहीं है? तो सरसों जिसके उत्पादन पहले स्थान पर है ये तो है ही है, चना भी है, गेहूं तो मैंने रबी में सबसे ज़्यादा उत्पादन गेहूं का ही होता है, मूंगफली नहीं है, सी आपका सही। राजस्थान का उत्पादन में पहले स्थान कौन सा है? तो सरसों के उत्पादन में पहला स्थान है, सी आपका सही। और कौन सा जिला है जो डांग क्षेत्र में नहीं आता? तो करौली तो डांग की रानी है, धौलपुर भी है, सवाईमाधोपुर भी है, अलवर नहीं आता, तो डी आपका सही। और देवयानी तीर्थ है वो कहाँ पर है अभी? शाकंभरी माता का मंदिर जो कि सांभर झील के किनारे पर है, डी आपका सही है। और इनमें से जो सुमेलित नहीं है पहचान करनी है, बनास नदी कुंभलगढ़ के निकट खमनोर की पहाड़ियों से निकलती है, ठीक है। चमल नदी महू मध्य प्रदेश में जानापाव की पहाड़ियों से निकलती है, ये भी ठीक है। काली सिंध मध्य प्रदेश से निकलती है, ठीक है। माही नदी बूंदी की पहाड़ियों से नहीं है, ये महेंद्र झील एमपी से निकलती है माही नदी, तो डी गलत है। और प्रत्यागत में उपसर्ग बताना है, तो प्रति उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, सी आपका सही। और जैसी द्वितीय ने जंतर मंतर जो है वो किस शहर में नहीं बनाया था? पांच बनाया था, जयपुर में बनाया था। इसके अलावा दिल्ली का सबसे प्राचीन है, बनारस में भी है, मथुरा है, उज्जैन है, अयोध्या नहीं है, तो डी आपका सही। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में जो कीर्ति स्तंभ है वो किसको समर्पित है? कीर्ति स्तंभ है जैन तीर्थकर आदिनाथ जी को, ठीक है। कीर्ति स्तंभ जो है जैन तीर्थकर आदिनाथ जी को है, याद रखें। विष्णु भगवान को है, विजय स्तंभ है वो। और खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ पर है अभी? खाटू श्याम जी का मंदिर बना है सीकर जिले में। जीण माता का मंदिर भी सीकर जिले में है, हर्षनाथ जी का मंदिर भी सीकर जिले में है। और किस जिले में कालीबंगा सभ्यता के अवशेष मिले? सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन, जो कि हनुमानगढ़ जिले में है, बी आपका सही। उन्नीस सौ बावन में अमलानंद घोष जी ने खोज की थी। राणा सांगा और बाबर के बीच में खानवा का युद्ध हुआ था, कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्ताईस में। और राजस्थान में चांदी के गोले दागने के लिए प्रयुक्त चर्चित दुर्ग कौन सा है? तो चूरू का किला है, जो वर्तमान में शैक्षणिक कार्य के लिए यूज किया जाता है। राजस्थान का सागवान किसे कहते हैं भी? तो रोयडा कहलाता है। और दो चार लड़ी के गले में पहने जाने वाला जो हार होता है वो क्या कहते हैं? वो हांसला कहलाता है। मेवाड़ का भीष्म पितामह किसे कहते हैं? मेवाड़ का भीष्म पितामह कहते हैं कुंवर चूड़ा को, राइट आंसर आपका एक। और महाराणा कुंभा के द्वारा निर्मित कराया गया कुशाल माता का मंदिर कहाँ पर है? बदनौर में है, बदनौर आता है भीलवाड़ा जिले में, सी आपका सही।
और भील आदिवासी गुरु गोविंद गुरु का संबंध किससे भी? गोविंद गुरु जिन्होंने संप सभा की शुरुआत की थी, जिन्होंने भगत आंदोलन चलाया था, और ये मानगढ़ पहाड़ी बांसवाड़ा से संबंधित है। आप कमेंट करके बताओ कि मानगढ़ का जो मेला बढ़ता है ये किस तिथि को बढ़ता है। और राजस्थान में सत्या माता का प्राचीन सूर्य मंदिर कहाँ पर है? ओसिया में। ओसिया है जोधपुर में। इसे राजस्थान का भुवनेश्वर भी कहते हैं, प्राचीन काल में उपकेश पट्टनम भी कहते हैं। वस्त्र राज ने निर्माण करवाया था इसका, जो प्रतिहार वंश के एक शासक रहे हैं। और पोत, हांकर, सरी ये आभूषणों के नाम है, ये सारे गले में पहने जाते हैं। बी आपका सही। सांभर झील में निम्नलिखित में से किस नदी पर प्रतिवर्ष सर्वाधिक लवण की मात्रा लाकर जमा की जाती है? चार नदियां हैं, चारों ही इनमें सबसे ज़्यादा जो है मेड़ा नदी, तो राइट आंसर सी। और अरावली पर्वतमाला की टोटल लंबाई बतानी है तो छह सौ बानवे किलोमीटर है, पाँच सौ पचास राजस्थान में, जो टोटल का अस्सी प्रतिशत है। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा है वो किस मानसून से होती है? सर्वाधिक होती है बंगाल की खाड़ी के मानसून से। ये सबसे पहले झालावाड़ में प्रवेश करता है और अरब सागर का मानसून सबसे पहले प्रवेश करता है बांसवाड़ा जिले में। इनमें से किस जिले की जलवायु में सर्वाधिक विषमता है? सर्वाधिक विषमता जैसलमेर में, एक आपका सही। और गौरी देवी राजस्थान के किस लोक गायन शैली से संबंधित है? तो ये मांड गायिका है, मांद नहीं है, ये मांड गायिका है जो जैसलमेर बीकानेर की है। अल्लाह जिलाबाई भी इसी से संबंधित है। और लोहे से बना प्याला राजस्थान के किस पुरातात्विक स्थल से मिला था? लोहे से बना प्याला मिला था ए, ए, सुनारी से। सुनारी है वो झुंझुनू जिले में है, जहां से सबसे प्राचीन लोह गलाने की बटियां भी मिली थी। और गौतमेश्वर धाम है वो किस जिले में भी? गौतमेश्वर प्रतापगढ़ में भी है और ये सिरोही में भी है, याद रखेंगे अगर कभी आ जाता है तो। राजस्थान में राज्य मंत्री और संसदीय सचिव पद की व्यवस्था कौन सी विधानसभा में की गई थी? तो चौथी विधानसभा में, डी आपका सही। और राजस्थान साहित्य अकादमी कहाँ पे बनी हुई है? राजस्थान साहित्य अकादमी कहाँ पे है? उदयपुर में, तो राइट आंसर आपका सी। और पेजन एक नृत्य होता है, कहाँ का है? पेजन नृत्य वागड़ क्षेत्र में होता है, वागड़ यानी डूंगरपुर बांसवाड़ा। कब होता है? तो ये दीपावली के टाइम पर होता है, याद रखेंगे। अगला है कि घड़ियालों की प्रजाति को संरक्षित करने के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध अभी? राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य है, एकमात्र अभ्यारण्य जो सबसे लंबा और अंतर्राज्यीय अभ्यारण्य है। अगला है कि गलियों का शहर किसे कहते हैं? गलियों का शहर जैसलमेर कहलाता है, माण क्षेत्र वल क्षेत्र जिसे कहते थे, तो सी आपका सही। और राजस्थान की पहली महिला मुख्यमंत्री बता दीजिए तो वसुंधरा राजे सिंधिया है। अच्छा, इनके बारे में क्वेश्चन बताना, इनका पहला कार्यकाल कब से कब तक रहा था? ये क्वेश्चन दो बार आया हुआ है कि इनका पहला कार्यकाल किस वर्ष से लेकर किस वर्ष तक का, आप कमेंट करके बता दीजिएगा। और मारवाड़ का लघु माउंट किसे कहते हैं? मारवाड़ का लघु माउंट पीपलूद को कहते हैं, जो कि बाड़मेर में है, एक आपका सही। और राजस्थान में परनामी संप्रदाय किसके द्वारा चलाया गया? परनामी संप्रदाय के जो प्रवर्तक है वो प्राणनाथ जी है, महामती प्राणनाथ जी के द्वारा, तो बी आपका सही। अगला है कि राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र में अत्यंत उमंग और उत्साह से मनाए जाने वाला त्यौहार कौन सा है? तो इनमें से तो दशहरा है जो कि हाड़ौती में कोटा का प्रसिद्ध है।
ठीक है, अब आप बताओ कि दशहरा किस तिथि को आता है, तिथि कमेंट करके बताइए। और इनमें से राजस्थान के किस जिले में अरावली पहाड़ियों का विस्तार नहीं है? अरावली पहाड़ियाँ झुंझुनू में है, अलवर में है, सीकर में है, जालोर में इसका विस्तार नहीं है, तो एक आपका सही आंसर। चलिए राजस्थान की टोटल स्थलीय सीमा बतानी है अभी। स्थलीय सीमा पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर है, जो कि आप ये बताएंगे कि इसमें अंतर्राज्यीय सीमा कितनी है, पांच राज्यों के साथ टोटल कितनी अंतर्राज्यीय सीमा लगती है, यानी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को हटा दीजिए इनमें से, कमेंट करो जरा। और मेजा बांध राजस्थान की कौन सी नदी पे है? मेजा बांध भीलवाड़ा में कोठारी नदी पे है, और कोठारी नदी के किनारे एक सभ्यता विकसित हुई थी, बागोर सभ्यता, जहाँ से सबसे प्राचीन पशुपालन के साक्ष्य भी मिले थे। और राज्य में मिट्टी से बना हुआ बांध कौन सा भी? मिट्टी से बना हुआ पांचना बांध। ठीक है, पांचना बांध किस जिले में है ये आप कमेंट करके बना बताएंगे। ठीक है, और पांच नदियां हैं, तो पांच नदियां कौन कौन सी है कमेंट करके बता दीजिएगा फटाफट। तो सबसे पहले तो लाइक शेयर करो और फिर बताओ कि इक्यावन में से कितने सही किए हैं। ये टेस्ट नंबर बावन था, यानी इससे पहले वाले इक्यावन नहीं देखे हैं तो अभी जाइए प्ले लिस्ट में और वहाँ पर एक नाम देखना, सुपर फास्ट टेस्ट सीरीज ग्राम सेवक के लिए सारे टेस्ट वहाँ पर मिलेंगे। उन सब की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे दौड़ के जाइए, ये नाम सर्च कर लेना Prahlad Saran सर, सारी पीडीएफ बिल्कुल फ्री मिलेगी। और कुछ बताना हो, पूछना हो, शिकायत करनी हो, जो भी आपके सुझाव हैं वो आप इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पेज पर बता सकते हैं, ये लिंक है तो ज्वाइन कर लीजिए। और रात को डेली आठ बजे लाइव आना मत भूलना। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, ताकि डेली नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को मिलता रहे, राइट। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। तो क्लास ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.